हेलो दोस्तों, आप सभी का फिर एक बार स्वागत है Filmy Dose में और आज मैं आप सभी से बात करूंगा आने वाली अपकमिंग हिंदी डब्ड फिल्मों के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं हमारे आज का वीडियो। तो सबसे पहले मैं आप सभी से बात करूंगा रवि तेजा की आने वाली फिल्म धमाका के हिंदी डब्ड वर्जन के बारे में। जो इस फिल्म का हिंदी डब्ड वर्जन है उसका जो नाम रखा गया है वो है बिग धमाका और 21 अक्टूबर को इस फिल्म का पहला टीजर रिलीज होने वाला है और हिंदी का टीजर भी साथ ही में रिलीज करवाया जाएगा। होप्स हो कि बिफोर you इस बार इस फिल्म को रिलीज करवा ही दे थिएटर्स में। आप सभी जानते ही होंगे कि रामा राव ऑन ड्यूटी के टाइम कुछ ऐसा हुआ कि फिल्म को रिलीज़ तो करवाया इन्होंने, लेकिन बिना प्रमोशंस के रिलीज़ हुई और फिल्म को स्क्रीन्स इतनी ज़्यादा कम मिली कि शायद ही लोगों को ये भी पता चला हो कि ये फिल्म थिएटर्स में भी लगवाई गई थी। तो चलिए बात करते हैं अगली फिल्म के बारे में जिसका नाम है ऑफिसर और इस फिल्म में हम सभी को नागार्जुन देखने के लिए मिले थे और जो इस फिल्म का हिंदी डब्ड टाइटल है वो रखा गया है सुप्रीम ऑफिसर और ये फिल्म हम सभी को जल्द ही शेमारू के ऐप पर देखने के लिए मिलेगी, लेकिन अभी तक उन्होंने इस फिल्म की रिलीज़ डेट को फाइनलाइज नहीं किया है। होप्स हो कि वो लोग हम सभी को जल्द ही इस फिल्म की रिलीज़ डेट बताएंगे और हम सभी इस फिल्म को हिंदी डब में देख पाएंगे। अब बात करते हैं डॉक्टर फिल्म के बारे में। आप सभी जानते ही होंगे कि ये फिल्म दो बार पोस्टपोन हो चुकी है। सबसे पहले ये फिल्म 9 अक्टूबर रात को आने वाली थी सिर्फ और सिर्फ गोल्ड माइंस पर। उसके बाद ये फिल्म 8 को आने वाली थी, लेकिन फिर से इस फिल्म को पोस्टपोन कर दिया गया और अब ये फिल्म हम सभी को 15 अक्टूबर को गोल्ड माइंस पर देखने के लिए मिलेगी। चलिए बात करते हैं अगली फिल्म के बारे में जिसका नाम है बिगिल और इस फिल्म का हम सभी को बेसब्री से इंतजार था और थलपति विजय हम सभी को इस फिल्म में ट्रिपल रोल में नज़र भी आए, लेकिन जो इस फिल्म की हिंदी डबिंग है उस डबिंग से हम सभी लोग नाखुश हैं। जितने भी लोगों ने इस फिल्म का प्रोमो देखा होगा आप सभी समझ गए होंगे कि इस फिल्म में हम सभी को थलपति विजय की आवाज़ शानूर मिर्ज़ा की सुनने के लिए नहीं मिलने वाली है। और ऐसा इस फिल्म के साथ ही नहीं, लगभग जितनी भी फिल्में आ रही हैं सभी के साथ यही हो रहा है, चाहे वो डॉक्टर हो या फिर अब बिगिल हो, सबकी जो वॉइस ओवर्स हैं, लीड वॉइस ओवर्स, उनको बदला जा रहा है। अब ऐसा गोल्ड माइंस क्यों कर रहा है ये तो हम नहीं जानते। क्या वो एक्सपेरिमेंट करके देख रहा है कि हाँ जो सेलिब्रिटीज़ होती है उनकी आवाज़ ज़्यादा सूट करेगी कैरेक्टर्स पर, लेकिन मुझे नहीं लगता कि ये जो एक्सपेरिमेंट है वो अच्छे कर रहा है। उनको थोड़ा ध्यान देना चाहिए डबिंग पर। उन्हें जो हिंदी डबिंग है वो रेगुलर वॉइस आर्टिस्ट से ही करानी चाहिए, सेलिब्रिटीज़ को नहीं लेना चाहिए। लेकिन अब जो हो चुका है अब हम उसे बदल तो सकते नहीं। चलिए देखते हैं कि क्या होता है। 23 अक्टूबर रात 8 बजे ये फिल्म हम सभी को देखने के लिए मिलेगी गोल्ड माइंस पर। तो अब बात करते हैं कन्नड़ा की ब्लॉकबस्टर फिल्म कांतारा के हिंदी डब्ड वर्जन के बारे में। इस फिल्म का हिंदी ट्रेलर कल रिलीज़ हो चुका है और हम सभी ने साफ साफ सुना कि उसमें सचिन गोले ने ऋषभ शेट्टी को अपनी वॉइस ओवर दी है और, और उनकी आवाज़ एकदम कमाल लग रही है इस कैरेक्टर पर। और जो डायलॉग्स हैं ट्रेलर में सब कुछ एकदम परफेक्ट है। इस फिल्म के हिंदी डायलॉग्स लिखे हैं मनीष भवन जी ने और ये फिल्म हम सभी को हिंदी डब्ड वर्जन में 14 अक्टूबर से देखने के लिए मिलेगी। इस फिल्म को तेलुगु, तमिल, मलयालम में भी जल्द ही रिलीज़ करवाया जाएगा।
तो चलिए बात करते हैं Prince फिल्म के बारे में। ये फिल्म 21 अक्टूबर को तेलुगु और तमिल में रिलीज़ करवाई जाएगी। इस फिल्म में हम सभी को शिवा कार्तिकेयन नजर आने वाले हैं और जो इस फिल्म की हिंदी डबिंग राइट्स हैं उनको भी 8 करोड़ में बेच दिया गया है। और मुझे तो यही लगता है कि जो इस फिल्म के हिंदी डबिंग ऑनर होंगे वो गोल्ड माइंस ही होने वाला है। और जो इस फिल्म का ट्रेलर है वो आप सभी ने देखा ही होगा और मैं कहूँगा कि हाँ, ये फिल्म जो है मुझे तो ट्रेलर पसंद आया, होप सो कि ये फिल्म अच्छा कमाएगी। तो चलिए बात करते हैं सरदार फिल्म के हिंदी डब्ड वर्जन के बारे में। जो इस फिल्म का हिंदी डब्ड वर्जन है उसको 11 करोड़ में खरीदा गया है और ऑनर जो है वो गोल्ड माइंस ही हो सकता है जो इस फिल्म के हिंदी डबिंग राइट्स को खरीद सकता है, क्योंकि हम सभी जानते ही हैं कि गोल्ड माइंस लगभग कोई भी बड़ी फिल्म नहीं छोड़ रहा है, तो इस फिल्म के राइट्स भी उन्होंने ही खरीदे होंगे। तो चलिए बात करते हैं द घोस्ट के स्ट्रीमिंग राइट्स के बारे में। जो इस फिल्म के स्ट्रीमिंग राइट्स हैं उसे खरीदा है नेटफ्लिक्स ने और इस फिल्म का जो हिंदी डब्ड वर्जन है मुझे लगता है कि अब वो थिएटर्स में आना पॉसिबल नहीं है इतना ज़्यादा। हो सकता है कि आ भी सकती है, लेकिन ये फिल्म तेलुगु में इतना कुछ कमाल नहीं कर पाई है। ये तेलुगु में फिल्म अभी तक अच्छे कलेक्शंस नहीं कर पा रही है, तो हो सकता है कि इस फिल्म को अब हिंदी में थिएटर्स में ना लगाया जाए, लेकिन जो डबिंग है हिंदी की वो तो कंप्लीट हो ही चुकी है। Let's hope कि ये फिल्म हमें सभी को थिएटर में देखने के लिए मिल जाए। तो यहीं तक था हमारे आज का वीडियो। अगर आप सभी को वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आप सभी को इन सारी फिल्मों में से किस फिल्म का ज़्यादा इंतजार है। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.